So hello guys, welcome back to my YouTube channel Time Bound Goal. This is Sandeep भाई। और गाइस अगर आपकी जेई में थोड़ी कम रैंक है, लो percentile है, तो ये वीडियो आपके लिए है, क्योंकि ये एक ऐसी काउंसलिंग है जिसके बारे में मैं बता रहा हूं। यहां पर 30 percentile से लेके 94 percentile तक के सारे बच्चे देखने को आपको मिल जाएंगे। यूपी में लो से लो percentile वाले बच्चे का भी क्या हो जाता है, उद्धार हो जाता है। टेंशन मत लो, बहुत ही लो percentile पर भी यहाँ एडमिशन होता है और कंप्यूटर और इलेक्ट्रॉनिक्स जैसे ब्रांचेस में एडमिशन होता है। और आज मैं अभी तुम्हें इस पे दिखाऊंगा भी, बट उससे पहले मैं आपको बता दूं कि भैया देखो, हर एक काउंसलिंग का रजिस्ट्रेशन फॉर्म अलग अलग आएगा। मैं वेबिनार में भी ऑलरेडी इस पर बात कर चुका हूं। तो आपको क्या करना है, जिस भी काउंसलिंग में जब बैठना है उसका रजिस्ट्रेशन आपको पहले करना पड़ेगा और उसके बाद से उस काउंसलिंग में आप पार्टिसिपेट करोगे, चॉइस फिलिंग वगैरह बाकी के राउंड्स वगैरह खेले जाएंगे। जैसा कि अगर मैं आईपीयू की बात करूं तो आईपीयू की काउंसलिंग चल रही थी और लास्ट डेट I think 10 को ही था। इसके अलावा बहुत सारी जामिया का रजिस्ट्रेशन, मतलब सॉरी जीजीएस आईपीयू का रजिस्ट्रेशन अभी बंद हुआ है। काउंसलिंग तो सेकंड सेकंड राउंड के रिजल्ट आने के बाद ही होगा, I think 25 के बाद ही होगा। और अगर मैं जामिया की बात करूं तो जामिया वालों ने अपना रजिस्ट्रेशन बंद कर दिया है और उनकी भी काउंसलिंग अभी सेकंड राउंड के रिजल्ट आने के बाद ही होगी। तो ऐसे ऐसे मामलों में आपको हमेशा नजर बनाए रखना पड़ेगा कि किसका रजिस्ट्रेशन शुरू हो गया है और हम फट से उसका रजिस्ट्रेशन कर लें ताकि हम काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर सके। तो इसी के दौर में हम आज मैं बात करने वाला हूं इसके बारे में, अपने AKTU Uttar Pradesh technical university, जो पहले जिस नाम से जानी जाती थी, अभी तो खैर doctor APJ Abdul Kalam technical university हो चुकी है और इसमें ऑलमोस्ट 700 से ज्यादा कॉलेजेस हैं, 700 से 750 कॉलेजेस हैं। और अगर मैं सिर्फ और सिर्फ इंजीनियरिंग की बात करूं तो लगभग लगभग ऐसे अस्सी पचासी हजार सिर्फ इंजीनियरिंग में सीट्स हैं। तुम्हारे जोसा से भी ज्यादा सीट्स और ज्यादा कॉलेजेस किधर मिलने वाले हैं अपने को, इधर AKTU में मिलने वाले हैं। तो आप इस वीडियो को बहुत ही कायदे के साथ देखिएगा, this is a very important for all of you. तो चलिए हम बात करते हैं। अच्छा, इसका डेट क्या रहने वाला है, तो इसका डेट मैं आपको बता देता हूं। इसका डेट जो रहने वाला है 15 जून से इसका रजिस्ट्रेशन शुरू करने की तैयारी, AKTU, AKTU वाले 15 जून से इसका रजिस्ट्रेशन शुरू करने की तैयारी कर रहे हैं। Although it's not a confirmed, ये इन, इन लोगों ने न्यूज़ में भी डाला था, बट क्या है कि अब ऑफिशियल क्या है, ऑफिशियल तो जल्दी रिलीज कर देंगे, हो सकता है इससे पहले भी हो जाए और थोड़ा डिले भी हो सकता है, बट आप 15 जून ही मान के चलिए। अब चूंकि इस काउंसलिंग में बैठने के लिए आपको कुछ तैयारियां करके रखनी पड़ेंगी। अगर आप यूपी जैसे काउंसलिंग में बैठ रहे हो या किसी भी काउंसलिंग में बैठ रहे हो, तो मैं बार बार आपको बोल रहा हूं कि आप पहले से तैयार रहना, तैयार अपने डॉक्यूमेंट के मामले में रहना, कितना आपका इन्वेस्टमेंट लगने वाला है इस मामले में भी आप रहना। तो आज हम AKTU के बारे में बात करेंगे, इसमें डॉक्यूमेंट से लेके everything I will discuss each and every point जो आपको चाहिए कि भैया लगभग लगभग रजिस्ट्रेशन का लास्ट डेट क्या है और रजिस्ट्रेशन फीस वगैरह क्या रहने वाली है, क्या क्या डॉक्यूमेंट लगेगा, क्योंकि डॉक्यूमेंट is very necessary. अगर आपके पास प्रॉपर डॉक्यूमेंट नहीं हुआ तो आपका एडमिशन नहीं हो पाएगा। और कौन कौन अच्छे प्लेसमेंट देने वाले कॉलेजेस हैं और लगभग लगभग कट ऑफ कितना जाता है, मतलब किन लोगों को यूपी की काउंसलिंग में बैठना चाहिए, क्योंकि मैं देखता हूं बच्चा मुंह उठा के कहीं पे भी बैठ जा रहा है, कुछ बच्चे हैं जिनको पता ही नहीं चल पा रहा है कि यहाँ पे भी बैठना चाहिए। तो ऐसा नहीं है कि हर व्यक्ति को हर काउंसलिंग में बैठने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। और जो लोग टाइमली इंफॉर्मेशन नहीं ले पा रहे हैं काउंसलिंग्स के बारे में, भाई परेशान मत हो, मेरी वीडियोस को लगातार देखते रहो। I can guaranteed कि इस चैनल को देखने के बाद तुम कॉन्फिडेंस से भर जाओगे, चाहे तुम्हारी परसेंटाइल जो भी हो, तुम्हें कहीं ना कहीं एक कॉन्फिडेंस आने लगेगा कि मेरा आराम से एडमिशन होगा। और जब तुम्हारे अंदर एक कॉन्फिडेंस आएगा ना, तो फिर तुम रिसर्च करोगे और definitely you will get a college. तो चलिए हम बात करते हैं कि लगभग कब तक इनकी आ, इनकी काउंसलिंग कब से शुरू होगी और कब तक खत्म हो जाएगी। तो देखो 15 जून से इनकी पंजीकरण शुरू होगा और इन्होंने बोल रखा है कि आठ आठ अगस्त तक काउंसलिंग खत्म कर दीजिए। इनका है कि 8 अगस्त तक काउंसलिंग को खत्म कर दिया जाए और 16 अगस्त से बच्चों की क्लासेस शुरू कर दी जाए। वैसे इस बार इसमें बीसीए और बीबीए जैसे भी कोर्सेज इन लोगों ने इंट्रोड्यूस कर दिया है। तो अगर मैं बात करूं registration last date की, तो देखो registration last date तो अभी काफी लंबा चलेगा, तुम मान के चलो पूरा जून जून तक चलेगा। अब जैसे ही registration की लास्ट डेट आएगा मैं आपको बता दूंगा, लेकिन पंद्रह जून से आपकी पंद्रह जून से आपका registration शुरू है, पंद्रह जून से आपका registration शुरू है और तुम कॉलेज में पहुंच जा, पहुंच जाओगे सोलह अगस्त तक। इनके अकॉर्डिंग 16 अगस्त से तुम लोग की क्लासेस शुरू हो जाएंगी और तुम लोग अपने अपने रिस्पेक्टिव जिसको जो कॉलेज अलॉट होगा उस 16 अगस्त तक कॉलेज मिल जाएगा। तो माइंडसेट इस हिसाब से आप लोग बना लीजिए। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज की डॉक्यूमेंट क्या है और इसमें एडमिशन का प्रोसेस क्या है, क्योंकि यहां पर जो टॉप के कॉलेजेस हैं ये आप देख सकते हो। यहाँ के जो गवर्नमेंट में बात करूं, गवर्नमेंट में जो टॉप का कॉलेज है वो है IIT Lucknow, उसके बाद KNIT Sultanpur और BIET Jhansi. ये तीन ही कॉलेज हैं जो थोड़े ठीक हैं। मैं प्राइवेट में बात करूं तो लोग जाते हैं JSS में, JSS यहाँ पे आ, सबसे बेस्ट बन रहा है अभी फिलहाल में, मतलब कट ऑफ के हिसाब से सबसे ज़्यादा बच्चों की डिमांड JSS की है, उसके बाद AKG की, फिर काइट की, उसके नीचे अपना ABES है, फिर Galgotia है, फिर GL Bajaj है, इसके नीचे तो और लो हो जाते हैं। और यूनिवर्सिटी में लखनऊ यूनिवर्सिटी अलग हो चुकी है, पहले पिछले साल तक थी आपका Bundelkhand university, Chaudhary Charan Singh university. Chaudhary Charan Singh university में काफी लो रैंक तक एडमिशन हो रहा है और एक ठीक ठाक यूनिवर्सिटी भी है। बुंदेलखंड यूनिवर्सिटी थोड़ा सा लोकेशन की वजह से काफी पीछे है। आगरा यूनिवर्सिटी भी थोड़ा बड़ा, मतलब यूनिवर्सिटीज में तो बहुत सारी यूनिवर्सिटीज हैं जो ठीक नहीं है, पर इजीली यहां पर एडमिशन हो जाता है। अब सवाल आता है, सबसे पहला सवाल जो मैं तुम्हें बताना चाहूंगा कि भैया किस रैंक तक वालों को AKTU में बैठना चाहिए। यूपी में जो मेजर काउंसलिंग है वो AKTU है, ट्रिपल एमयूटी है, एचबीटीयू है। ये तीन मेजर काउंसलिंग है जिसमें सबसे ज्यादा सीट, इनफैक्ट हर स्टेट से ज्यादा सीट किसमें है, AKTU में है। पर AKTU के जो ऐसे नॉर्मल कॉलेजेस हैं, लाइक कि लोकल लोकल कॉलेजेस हैं, लोकल लेवल के, वहां तो वैसे भी तुम डायरेक्ट भी जाओगे तो एडमिशन हो जाएगा। कुछ लोकल कॉलेज तो अलग से कॉल सेंटर बिठा रखे हैं सिर्फ बच्चों को बुला बुलाने के लिए। वो लोग बोलते हैं कि भाई इतने में कर देंगे, उतने में कर देंगे, अस्सी परसेंट स्कॉलरशिप ले लो, साठ परसेंट स्कॉलरशिप ले लो, पचास परसेंट स्कॉलरशिप ले लो, मतलब पैंतीस चालीस हजार में भी लोग बीटेक करा देते हैं जो लोकल लेवल के कॉलेजेस हैं, क्योंकि बच्चे ही नहीं है, अब कॉलेज को संचालित करने के लिए बच्चों की जरूरत है, तो इसलिए कम पैसे में भी वो लोग बीटेक करा देते हैं। तो मैं भाई ऐसे कॉलेजों को बिल्कुल भी तुम्हें प्रीफर करने के लिए नहीं कहता हूं, क्योंकि उसके बहुत सारे ड्रॉबैक्स हैं और तुम्हारे पास भी जनरली बहुत सारे कॉल्स आते रहते होंगे जो डायरेक्ट एडमिशन देने को रेडी होंगे, जो मतलब बिना किसी percentile, बिना जेईई मेन, मतलब कुछ भी सब सब चलेगा तुम्हारा, बस तुम आ जाओ इस टाइप के कॉलेज, उनसे तो तुम बच के ही रहना। खैर, लेकिन चलो हम बात करते हैं पहले तो किन percentile वाले बच्चों को AKTU target करना चाहिए और AKTU में बैठने का पूरा प्रोसेस क्या होगा और reservation policy and everything, documents वगैरह सारा कुछ मैं इस वीडियो में समझा दूंगा। इस वीडियो को देखने के बाद तुम AKTU के लिए बिल्कुल फुल्ली कॉन्फिडेंस में आ जाओगे कि हाँ भैया AKTU Counselling जब भी शुरू होगी I am ready कि मैं, मुझे पता है कि कैसे बैठना है और कब बैठना है। तो मैं, मेरी बात मानना, अगर किसी की रैंक, अगर जनरल तुम कैटेगरी से और पच्चीस तीस हजार तक अगर तुम्हारी रैंक है, बिलो पच्चीस हजार है तो AKTU की सोचो ही मत, तुम वीडियो छोड़ के जा सकते हो। अगर पच्चीस तीस हजार तक तुम्हारी रैंक है तो बिल्कुल मत, आ, बिल्कुल तुम्हें AKTU जैसे, मतलब AKTU जैसे यूनिवर्सिटी में मेरे हिसाब से बैठने की कोई जरूरत नहीं है, इससे अच्छे कॉलेजेस तुम्हारी मिल जाएंगे। तो तीस हजार के अंदर वाले वीडियो से बिल्कुल टाइम वेस्ट नहीं करना है, ठीक है। अब बात करते हैं उसके बाहर की। अब जिनकी तीस से चालीस है उनको भी AKTU से अच्छे कॉलेजेस मिल सकते हैं। आ, मतलब अगर तुम्हारी छियानवे percentile plus है तो तुम्हें AKTU से अच्छे कॉलेजेस मिल सकते हैं। मेरे हिसाब से ये वीडियो तुम्हारे लिए उतनी ज़्यादा हेल्पफुल नहीं रहने वाली है, ठीक है, लेकिन देखना चाहो तो देख सकते हो। अब बात करते हैं जिनकी 94 से नीचे है या 95 से नीचे है, वो बिल्कुल इस वीडियो को देख सकते हैं। 95 वालों के लिए सिर्फ एक ही सलाह, एक ही कॉलेज है तो यहाँ पे तुम्हारे लिए वो है IIT Lucknow, बाकी तो कुछ खास है नहीं, ठीक है। अच्छा एक बात और, AKTU में पाँच परसेंट सीट FW के तहत दी जाती है, मतलब तुम्हारा फीस माफ हो जाएगा, चाहे वो गवर्नमेंट कॉलेज हो या फिर प्राइवेट कॉलेज हो। हर एक कॉलेज में, इवन वो JSS Noida या GL Bajaj जैसा ही कॉलेज क्यों ना हो, फीस चाहे जितना भी महंगा हो, वहां पे उन्हें तुम्हारी ट्यूशन फीस पूरी की पूरी माफ करनी पड़ेगी। अब वो माफ कैसे करवाना है वो मैं तुम्हें बता देता हूं अभी, क्योंकि उसके लिए तुम्हें डॉक्यूमेंट्स बनवाना पड़ेगा, अगर डॉक्यूमेंट नहीं बनवाओगे तो नहीं हो पाएगा। तो चलो हम पहले देखते हैं कि कंप्यूटर साइंस किस रैंक तक मिल जाता है। तो हम पहले गवर्नमेंट का देखते हैं। अब गवर्नमेंट देखो ध्यान से समझो, मैं गवर्नमेंट में डाल दिया और कैटेगरी डाल देता हूं ओपन, क्योंकि भाई ओपन कैटेगरी डाल देता हूं, ओपन वाले अपना देख लें कि भैया किस रैंक तक मिल जाता है, मिनिमम टू मैक्सिमम। तो ओपन कैटेगरी डाल देते हैं, ओपन कैटेगरी, और ओपन कैटेगरी में राउंड डाल देता हूँ, राउंड सिक्स, सिक्स राउंड तक देख लेते हैं, ठीक है। और प्रोग्राम अपन लोग ले, ले लेते हैं computer science and engineering, computer science and AI, ठीक है, और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और इलेक्ट्रॉनिक्स ऐसी ब्रांचेस, ठीक है। मैंने यहाँ पर सेलेक्ट कर लिए गवर्नमेंट कॉलेजेस, ठीक है। मैं गवर्नमेंट कॉलेज सेलेक्ट कर लेता हूँ और उसके बाद से हम यहाँ पे राउंड्स और भी डाल लेते हैं, क्योंकि छठवें राउंड तक मोस्टली सीटें कंप्यूटर कंप्यूटर की भर जाती हैं, ठीक है। और बाकी प्रोग्राम तो सेलेक्ट कर ही लिया, इंस्टीट्यूशन हम सेलेक्ट ऑल कर लेते हैं, कोई समस्या वाली बात नहीं है, जितने भी हैं, ओके। अब मैं 2023 में देखता हूँ कि कहाँ तक मिला था। तो देखो IIT Lucknow, लगभग लगभग IIT Lucknow जो मिला था वो चालीस हज़ार रैंक पर मिल गया था कंप्यूटर साइंस। IIT Lucknow में जो कंप्यूटर साइंस मिली थी वो चालीस हज़ार रैंक पर मिल गई थी। एक और ब्रांच है यहाँ पर, वो कंप्यूटर विथ एआई है, computer science with artificial intelligence है, उसको भी हम लोग सेलेक्ट कर लेते हैं। उससे हम कंप्यूटर की सारी ब्रांचेस देख पाएंगे कि कहां तक मिला था। अब जो लास्ट एडमिशन हुआ था तुम्हारा, क्लोजिंग रैंक यहाँ पे मैं डिक्रीजिंग ऑर्डर में कर देता हूँ, डिक्रीजिंग ऑर्डर में जो लास्ट एडमिशन हुआ था, समझिएगा, ओपन कैटेगरी में वो 10 लाख पे हुआ था। कौन सा? आरईसी मिर्जापुर में इलेक्ट्रॉनिक्स में। तो अगर किसी का 10 लाख रैंक भी है तो भी आरईसी है, गवर्नमेंट कॉलेज है, ये नया खुला है, 4 नए आरईसीज खुले हैं। और जब खुल रहे थे, जिस साल खुले थे उसी साल सबसे पहले मैं बताया था इस पे। अब ऐसा नहीं कह रहा कि मैंने कोई बड़ा काम किया, लेकिन उस टाइम पे लोगों को पता भी नहीं था और लोग चॉइस फिलिंग में भी नहीं डाल रहे थे इसको, क्योंकि जो नए काउंसलर या जो लोग नए यूट्यूब पे वीडियो बना रहे थे वो सिर्फ पुराने ढर्रे पे चॉइस फिलिंग दे रहे थे, मतलब पिछले साल वाली चॉइस फिलिंग दे रहे थे। तो उस टाइम पे मैं फिर आके बच्चों से करेक्शन भी करवाया कि नहीं नहीं, जिनकी बहुत लो रैंक है और आरईसीज में फीस कितना लगता है, ट्यूशन फीस लगभग लगभग चालीस पचास हज़ार रुपये लगता है और तुम्हारी पचपन से साठ हज़ार रुपये स्कॉलरशिप ही आ जाती है। तो मैंने बोला जिनको इंजीनियरिंग करना है, बहुत लो रैंक है और जिनको लग रहा है कि नहीं भैया मैं ज़्यादा पैसा नहीं दे सकता हूँ, वो अगर लोकल के हैं तो लोकल के प्राइवेट में जाने से बढ़िया आप आरईसी में जा सकते हो, क्योंकि इनकी, इनकी जो क्लासेज है ना, IET Lucknow, KNIT Sultanpur और आरईसी अंबेडकर नगर और आरईसी सोनभद्र जैसे कॉलेजों में चल रही हैं जो पहले से वेल एस्टेब्लिश्ड हैं। तो इसके बारे में मैं सबसे पहले बताया था, बहुत सारे बच्चे गलत चॉइस फिलिंग किए थे तो मैंने करेक्शन कराया था। इवन दूसरे काउंसलिंग, दूसरे काउंसलर के बच्चे आके मुझसे सजेशन लिए और मैंने उनकी हेल्प करी। ओके, तो आरईसी मिर्जापुर में इलेक्ट्रॉनिक्स 10 लाख रैंक पर मिल गया था और नित्रा टेक्निकल कैंपस में जो कंप्यूटर साइंस है विथ एआई 10 लाख रैंक पे मिला था, जौनपुर में 10 लाख रैंक तक मिला था और बस्ती में जो है 9 लाख रैंक तक मिला था, गोरखपुर में 9 लाख, गोरखपुर यूनिवर्सिटी में 9 लाख रैंक तक मिला था। मतलब जो बच्चा मुझ मेरा मुझे लग रहा है जो बच्चा सिर्फ पेपर खाली छोड़ के आ गया होगा एक दो सवाल करने के बाद, उसका भी यहाँ पे कंप्यूटर साइंस और इलेक्ट्रॉनिक्स जैसे ब्रांचेज में एडमिशन हो गया था। मैं इंक्रीजिंग ऑर्डर में करता हूँ क्योंकि हम अच्छे कॉलेजेस देखना चाहते हैं, लुल्ल कॉलेजों में फिलहाल में कोई इंटरेस्ट नहीं है। तो अगर मैं बात करूं इंक्रीजिंग ऑर्डर में मैंने कर दिया, तो अब यहाँ पे तुम देखो जो क-, जो, अ, जनरल कैटेगरी की कंप्यूटर साइंस बंद हुई थी आईआईटी लखनऊ में, वो चौथे राउंड में चालीस हज़ार पे जाके बंद हो गई थी। एआई जो बंद हुई थी इकतालीस हज़ार पे बंद हो गई थी, और जो सेल्फ फाइनेंस वाली ब्रांच थी, ये है सेल्फ फाइनेंस वाली, वो उनचास हज़ार पे बंद हो गई थी। मतलब अगर कोई भी व्यक्ति, अगर सॉरी इक्यावन हज़ार पे बंद हुई थी होम स्टेट के लिए, होम स्टेट के लिए जो है, सॉरी होम स्टेट के लिए चौवन हज़ार पे बंद हुई थी। अगर किसी व्यक्ति को पिछले साल मान के चलो कंप्यूटर साइंस चाहिए था आईआईटी लखनऊ में, और अगर वो ओपन जनरल भी था तो भी उसको लगभग लगभग 94-95 परसेंटाइल पर बहुत हद तक चांस था कि उसका एडमिशन कंप्यूटर साइंस जैसे ब्रांचेज में हो जाएगा। ये मैं आईआईटी लखनऊ की बात कर रहा हूँ, और उसके नीचे तो इससे लो कॉलेजेस हैं, बहुत लो कॉलेजेस हैं, तो मैं इसमें ज्यादा बात नहीं करूंगा। अब अगर मैं तुम्हें प्राइवेट का डेटा यही दिखाऊं, यही डेटा मैं प्राइवेट में दिखाऊं, तो प्राइवेट में तो ग्यारह ग्यारह लाख रैंक पे एडमिशन हो जाता है, परेशान मत होना। मैं कुछ प्राइवेट कॉलेजों की लिस्ट यहाँ दिखाता हूँ प्राइवेट में, तो तुम्हें और अंदाजा लग जाएगा कि प्राइवेट में क्या हाल चल रहा है। तुम लोग को ये दिख रहा है क्या?
अब दिख रहा होगा आई थिंक। अगर मैं प्राइवेट की बात करूं तो जो JSS जैसे कॉलेजेस हैं, जो JSS जैसे कॉलेजेस हैं, कहाँ गए, KIET 59,000 पे बंद हो गया था ऑल इंडिया कैटेगरी के लिए। मैं यहाँ पे होम स्टेट ले लेता हूँ। ऑल इंडिया मतलब होता है कि ऑल इंडिया का मतलब होता है कि अदर स्टेट वाला भी बच्चा है, मैं होम स्टेट ले लेता हूँ। तो JSS जो बंद हुआ था, JSS की कंप्यूटर साइंस सतहत्तर हज़ार पे बंद हुई थी, KIET की 89,000 पे बंद हुई थी और JSS का AI 91,000 पे बंद हुआ था। ऐसे करके कुछ कॉलेजेस हैं जिसको तुम देख सकते हो, काफ़ी लो रैंक तक एडमिशन होता है। अगर मैं सबसे लास्ट एडमिशन की बात करूँ कि लास्ट एडमिशन कंप्यूटर साइंस में जानते हो कहाँ तक हुआ था, इसको डिक्रीजिंग ऑर्डर में कर लेता हूं मैं। फिरोज गांधी में कंप्यूटर साइंस में जो एडमिशन हुआ था वो 11 लाख रैंक पे हुआ था, आईएमएस में 11 लाख रैंक तक पे हुआ था, Greater Noida Institute of Technology में, ग्रेटर नोएडा GNOIT में 10 लाख पे हुआ था, बाबू बनारसी दास लखनऊ पे 10 लाख रैंक पे एडमिशन हुआ था। मतलब अगर तुम सिर्फ पेपर खाली छोड़ के आओगे ना तो भी यहाँ पे एडमिशन मिल जाएगा, तो भी यहाँ पर एडमिशन मिल जाएगा। तो AKTU में इतने लो रैंक तक टॉप के ब्रांचों में एडमिशन होता है। I think you are getting my point. खैर मैं आगे की बात करता हूँ जो मैं आज तुम्हें बताने आया हूँ। अगर मैं registration की बात करूं बेटा तो registration पहले देखो, काउंसलिंग का प्रोसेस पहले समझो। सबसे पहले तुम्हें registration करना होगा। जैसे ही 15 जून को फॉर्म ओपन होगा, you have to just register here. अगर मैं स्टेप की और उसके बाद मैं सेकंड स्टेप की बात करूं तो तुम्हारे registration करने के बाद यहां पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने के बाद तुम्हें चॉइस फिलिंग के लिए दिया जाएगा। आप चॉइस फिलिंग बहुत ही सावधानी के साथ करिएगा, वरना मतलब चॉइस फिलिंग गलत करने की वजह से हर साल बहुत सारे लोगों का एडमिशन में कबाड़ा हो जाता है। और उसके बाद चॉइस फिलिंग करने के बाद फिर इनके राउंड शुरू होंगे। पहले राउंड की काउंसलिंग, दूसरे राउंड की काउंसलिंग, तीसरे राउंड की काउंसलिंग, चौथे राउंड की काउंसलिंग, पांचवा राउंड। अब चार राउंड तक सिर्फ प्राइवेट के लिए होता है, प्राइवेट के लिए सिर्फ चार ही राउंड होता है। उसके बाद पांचवा राउंड होता है इंटरनल स्लाइडिंग, एक गवर्नमेंट कॉलेजेस में होता है वैसे सिर्फ। अब इंटरनल स्लाइडिंग का मतलब होता है, जैसे मान लो मुझे चौथे राउंड में आईआईटी लखनऊ में इलेक्ट्रॉनिक्स मिल गई, मुझे चाहिए था कंप्यूटर साइंस, तो मैं इंटरनल स्लाइडिंग में बैठूंगा और इंटरनल स्लाइडिंग में फिर मेरी सीट जो है, अगर ऊपर सीट कोई खाली है तो मुझे इलेक्ट्रॉनिक्स से कंप्यूटर में भेज दिया जाएगा, मुझे स्लाइड करा दिया जाएगा। इसको बोलते हैं इंटरनल स्लाइडिंग। ये सिर्फ गवर्नमेंट में होती है और विद इन द कॉलेज होता है। उसके बाद छठवां राउंड और सातवां राउंड स्पेशल राउंड होता है, स्पेशल राउंड होता है। स्पेशल राउंड का डेटा लोग देते नहीं है, लेकिन इसी स्पेशल राउंड में चार चार लाख रैंक और पांच पांच लाख रैंक, चार चार लाख रैंक और पांच पांच लाख रैंक पे टॉप के थ्री कॉलेजेस मिल जाते हैं। मतलब आईआईटी लखनऊ में चार लाख तक, तीन लाख तक आराम से एडमिशन हो जाता है। KNIT और BIT में भी चार पांच लाख रैंक तक एडमिशन हुआ है और मैं तुम्हें डेटा दिखा भी सकता हूं, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। अब मैं इसके अलावा अगर मैं तुम्हें बात करूं कि भाई अच्छा ठीक है चलो ये तो ठीक है इंटर स्पेशल राउंड है, तो इस बार थोड़ा सा सॉरी इस बार इस बार थोड़ा सा ना क्राइटेरिया चेंज हुआ है। अब देखो चार चौथे राउंड के बाद प्राइवेट वाले हट जाते थे, प्राइवेट की अगर कोई सीट बचती थी तो मैनेजमेंट कोटे से भरी जाती थी, पर इस बार AKTU वाले कह रहे हैं कि इस बार प्राइवेट वालों को भी ये लोग प्राइवेट वालों को प्राइवेट कॉलेजों में भी ये लोग क्या करेंगे, अपनी आ, निजी कॉलेजों की रिक्त का सीट पर भी काउंसलिंग कराएंगे। प्राइवेट कॉलेज में भी जो सीटें बच जाएंगी उसको मैनेजमेंट कोटा से भरने के बजाय ये लोग बोलेंगे कि हम, ये लोग कह रहे हैं कि इस बार हम इसमें भी काउंसलिंग कराएंगे। और अगर ये ऐसा काउंसलिंग कराएंगे तब तो बहुत बढ़िया बात हो जाएगी, जो मैनेजमेंट कोटे के चक्कर में पड़े हुए हैं उनका बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा जो डायरेक्ट एडमिशन के लिए जा रहे थे। यहाँ पर सीट मिलने के बाद आपको सीट एक्सेप्टेंस फीस देनी होती है बारह हजार जनरल ओबीसी के लिए, सॉरी बीस हजार जनरल ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए, और एससी एसटी के लिए बारह हजार रुपए देनी पड़ती है। तो बारह हजार रुपए अपने खाते में डाल के रख लीजिएगा। अब बात करते हैं भैया AKTU में कौन कौन सी काउंसलिंग होगी। तो AKTU में सारी काउंसलिंग होगी और उसके लिए आपको एग्जाम देना पड़ेगा। बीटेक और एमटेक इंटीग्रेटेड में जेईई मेन, बायोटेक्नोलॉजी के लिए सीयूईटी देना पड़ेगा, बीटेक एग्रीकल्चर के लिए सीयूईटी देना पड़ेगा, है ना, बीटेक एग्रीकल्चर के लिए सीयूईटी देना पड़ेगा, फार्मेसी के लिए सीयूईटी देना पड़ेगा, बीआर के लिए नाटा देना पड़ेगा, एमबीए इंटीग्रेटेड के लिए सीयूईटी देना पड़ेगा, एमबीए के लिए सीयूईटी देना पड़ेगा। आप यहां से देख सकते हो। और इन सब की काउंसलिंग अभी शुरू होगी, जैसे शुरू होगी मैं एक वीडियो आपको बना दूंगा। पंद्रह एक्सपेक्टेड डेट है। अब बात करते हैं रिजर्वेशन पॉलिसी की। अब रिजर्वेशन पॉलिसी ध्यान में रखिएगा, एक कैटेगरी होता है और एक सब कैटेगरी होता है। अब कैटेगरी के अंदर एक वर्टिकल रिजर्वेशन है, हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन है। कैटेगरी के अंदर इक्कीस परसेंट सीट जो है पूरे टोटल सीट में से इक्कीस परसेंट सीट एसटी वालों के लिए, एससी वालों के लिए रिजर्व्ड है, एसटी वालों के लिए दो परसेंट और ओबीसी वालों के लिए सत्ताईस परसेंट, और अलग से दस परसेंट सीट किसके लिए है भाई, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए। तो जो लोग ईडब्ल्यूएस नहीं बनवाए हो फटाफट ईडब्ल्यूएस कैटेगरी अपना ईडब्ल्यूएस वो बनवा लें, अपना ईडब्ल्यूएस कैटेगरी बनवा लें। और काउंसलिंग शुरू होने से पहले आपके पास आपका कैटेगरी सर्टिफिकेट होना चाहिए। अगर आपके पास कैटेगरी सर्टिफिकेट काउंसलिंग शुरू होने से पहले नहीं होगा तो आपका टाटा बाय बाय खत्म हो जाएगा वहीं पे मामला। फिर आप एज ए जनरल कंसीडर किए जाओगे, आपको जो ये फायदा मिल रहा है, ये जो रिजर्वेशन मिल रहा है वो नहीं मिल पाएगा। और कैटेगरी सर्टिफिकेट आप वैसे भी नॉर्मल बनवा सकते हैं जो हमारे यहाँ बनता है, हिंदी में हो चाहे इंग्लिश हो में हो, डजंट मैटर। जैसे अगर आप ओबीसी बनवा रहे हो तो जोसा के लिए ओबीसी सेंट्रल का लगेगा और यूपी के लिए हमें स्टेट का ओबीसी सर्टिफिकेट बनवाना पड़ेगा। अगर आप इसमें कुछ भी गड़बड़ी करोगे तो आपका या तो सीट कैंसिल हो सकता है या फिर आप जनरल में कन्वर्ट हो जाओगे। तो कायदे के साथ सारे सर्टिफिकेट बनवाना है। और जो सब कैटेगरी वाले हैं, सब कैटेगरी को उनसे भी कैटेगरी से भी ज्यादा फायदा किसको मिलेगा, सब कैटेगरी को, क्योंकि उनको कैटेगरी का तो फायदा मिलेगा ही मिलेगा, साथ साथ ये अलग से फायदा मिलेगा। जैसे जो फ्रीडम फाइटर वाले हैं भैया, अगर आपके नाना दादा जो भी फ्रीडम फाइटर रहे हो उसका सर्टिफिकेट आपको लगाना पड़ेगा। और जो लोग डिफेंस कैटेगरी के हैं उनको पांच परसेंट का अलग से रिजर्वेशन दिया गया है, फ्रीडम फाइटर को अलग से रिजर्वेशन दिया गया है। और आप लोगों को कैसे सर्टिफिकेट बनवाना है तो सर्टिफिकेट की लिस्ट में यहाँ पे डाल दिया हूं। जैसे अगर कोई डिफेंस का व्यक्ति है तो ये डिफेंस वाला भैया अपना जाके डिफेंस सर्टिफिकेट बनवा लीजिएगा, इन्हीं के फॉर्मेट में बनवा लीजिएगा, कोई समस्या नहीं आएगी। और डॉक्यूमेंट पे ऑलरेडी एक डिटेल वीडियो बनी पड़ी है, डॉक्यूमेंट वाली वीडियो आप जरूर देखिएगा, मिस मत करिएगा, मैं उसको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। उसके बाद से दिव्यांगजन वालों का आ, मतलब यूपी एससी वालों को तीन परसेंट और फीमेल को तो बीस परसेंट है। फीमेल के लिए ऐसा कोई वो नहीं है, बस अगर आप फीमेल हैं तो भैया कोई दिक्कत नहीं है, नारी सब पर भारी। यूपी में तो जबरदस्त रिजर्वेशन है, बहुत फायदा होने वाला है। अब जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, जो लोग पूछते हैं कि भैया ये जो AKTU के कॉलेजेस हैं जैसे AKG, KIET, Galgotia, GL Bajaj, ये डायरेक्ट एडमिशन भी दे रहे हैं, कैसे दे रहे हैं? तो देखो अकॉर्डिंग टू रूल इनके पास 15% सीट जो होता है मैनेजमेंट कोटा से ये लोग दे सकते हैं, जिसको हम एनआरआई कोटा या मैनेजमेंट कोटा कहते हैं। तो ये लोग 15% सीट भर सकते हैं, लेकिन 85% सीट सिर्फ और सिर्फ काउंसलिंग से भरा जाएगा। तो ये मैक्स टू मैक्स मात्र 15% सीट दे सकते हैं। अगर उससे ज्यादा सीट में एडमिशन ले रहे हैं तो उनके लिए प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगा, जैसे कि GL Bajaj वाले केस में काफी दिन पहले हुआ था, एक वीडियो भी मेरी पड़ी हुई है, ठीक है। तो ये बात ध्यान रखिएगा, 15% सीट जो है, 15% सीट जो है प्राइवेट में, प्राइवेट, प्राइ, प्राइवेट में अवेलेबल है मैनेजमेंट कोटा के थ्रू। तो ये मात्र और मात्र 15% सीट पे ही एडमिशन दे सकते हैं, बाकी सारी सीटें AKTU Counselling के थ्रू भरी जाएंगी, तो ज्यादा परेशान नहीं होना है। और ये कोई तोप के कॉलेज नहीं है, इनका कट ऑफ मैं ऑलरेडी प्रिडिक्टर में तुम्हें दिखा चुका हूं। अगर मैं फीस वेवर की बात करूं कि भैया फीस कैसे माफ कराया जाए, तो फीस माफ कराने के लिए आपको सबसे पहले जब आप registration करेंगे तो उस टाइम पे एफडब्ल्यू में यस या नो करने का ऑप्शन आएगा। registration कायदे से करिएगा, वरना एफडब्ल्यू सीट आपके हाथ से निकल जाएगी। एफडब्ल्यू सीट हर कॉलेज में है, चाहे वो गवर्नमेंट हो या प्राइवेट हो। अब उस टाइम पे फॉर्म भरते टाइम अगर आप यस कर देते हैं तभी आपको चॉइस फिलिंग में एफडब्ल्यू सीट डालने का ऑप्शन दिया जाएगा, अदरवाइज नहीं दिया जाएगा, ध्यान से रखिएगा। अब फॉर्म कैसे भरना है इस पे मैं वीडियो बनाऊंगा, जिस दिन फॉर्म आएगा उसी दिन वीडियो बनाऊंगा। मेरी वीडियो देख के आप स्टेप बाय स्टेप फॉर्म भरिएगा, गलती मत करिएगा अगर नहीं आता है तो। पांच परसेंट सीट हर कॉलेज में है और अगर आपको ये सीट मिलती है तो आपको कोई भी ट्यूशन फीस नहीं देना पड़ेगा। इसके लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया सिर्फ एक ही है कि आपके पेरेंट्स की इनकम छह लाख से कम होना चाहिए और साथ ही साथ आप यूपी के डोमिसाइल होने चाहिए। आप बिहार वाले कमेंट में हल्ला नहीं मचाएंगे कि भैया मैं बिहार से हूं, मुझे एफडब्ल्यू सीट मिलेगा कि नहीं मिलेगा। नहीं भैया, तुम्हें नहीं मिलेगा, सिर्फ यूपी डोमिसाइल वालों को मिलेगा। ओके, और दूसरी चीज रूरल वेटेज, जो रूरल एरिया, जिनका स्कूल रूरल एरिया में भैया तीन परसेंट एक्स्ट्रा मार्क्स आपको दिया जाता है, आप रूरल वेटेज बनवा के रखिएगा। क्या बनवा के रखिएगा? Rural weightage. रूरल वेटेज का ये मैं आपको फॉर्मेट दे देता हूं। रूरल वेटेज का भी बहुत बार फायदा हो जाता है। और जब भी आप फॉर्म भरेंगे तो उस टाइम पे आपसे पूछा जाएगा कि आप रूरल स्कूल के हैं, आप रूरल एरिया से हैं या नहीं है, मतलब आपका स्कूल रूरल एरिया में है या नहीं है, तो आप डालिएगा। अगर आप गांव में हैं, गांव क्षेत्र से हैं, ग्राम पंचायत सीमा के अंदर है, तो आप डाल दीजिएगा यस, तभी आपको ये फायदा मिलेगा। और इसके लिए आपको ये सर्टिफिकेट बनवा के रखना पड़ेगा, है ना, ये सर्टिफिकेट बनवा के रखना पड़ेगा, ये बात ध्यान में रखिएगा, ठीक है। ओके, अब ये सारे कॉलेजेस की लिस्ट थी। अब मैं बात करता हूं भैया AKTU की काउंसलिंग का क्या प्रोसेस रहने वाला है। तो देखो, अगर अच्छा एक चीज मैं और दिखा देता हूं, अगर आप एफडब्ल्यू सीट चाहते हैं, अगर आप एफडब्ल्यू सीट चाहते हैं तो मैं आपको एफडब्ल्यू सीट की कट ऑफ अलग से बनती है, मैं एफडब्ल्यू सीट की कट ऑफ आपको दिखा देता हूं, because this is very important for all of you.
Civil engineering F W, computer engineering F W, okay, computer science F W. यहाँ पे हम सारे एफ डब्ल्यू वाले कोर्सेज सेलेक्ट कर लेते हैं। एफ डब्ल्यू यहाँ पे भी सेलेक्ट कर लिया, machine learning F W select कर लिया, ए आई को हटा दिया, इसका एफ डब्ल्यू सेलेक्ट कर लिया, इसका एफ डब्ल्यू सेलेक्ट कर लिया, इसका भी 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 एफ डब्ल्यू सेलेक्ट कर लिया, कंप्यूटर साइंस का एफ डब्ल्यू सेलेक्ट कर लिया, सिर्फ कंप्यूटर साइंस, कंप्यूटर साइंस का एफ डब्ल्यू देख लेते हैं और इलेक्ट्रॉनिक्स का भी एफ डब्ल्यू अपन लोग देख लेंगे। ओके, तो ये एफ डब्ल्यू के सीट्स थे। अब एफ डब्ल्यू वाले आप सीट्स देखो, आप एफ डब्ल्यू वाले सीट देखो, एफ डब्ल्यू की थोड़ी सी आ, देखते हैं किस रैंक तक मिला था। तो देखो आईटी लखनऊ की एफ डब्ल्यू थी अट्ठारह हज़ार रैंक पे बंद हो गई थी ए आई की, आईटी लखनऊ की राउंड वन में। और ये राउंड थ्री में मैं लास्ट राउंड तक का कर लेता हूँ, round three, round four, round two का कर लेता हूँ, ठीक है। तो ये आप देखो आईटी लखनऊ जो है इक्कीस हजार पे जाके बंद हुआ था। हम लास्ट देखना चाहते हैं कि लास्ट किस रैंक पे एडमिशन हुआ था। तो इलेक्ट्रॉनिक्स की एफ डब्ल्यू दस लाख पे मिली थी, किसकी? जीएनवाईटी की। जीएनवाईटी वाले दस लाख रैंक पर एफ डब्ल्यू सीट दे रहे हैं, मतलब यहाँ पे कोई फीस आपकी नहीं लगनी है दस लाख रैंक पे। कौन से आ, आ, वो जीएनवाईटी वाले। इसके अलावा, इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो ये है आपके PSIT Kanpur. PSIT Kanpur electronics दी थी लास्ट ईयर आठ हजार, सॉरी, आठ लाख पचहत्तर हजार रैंक पर F W. PSIT Kanpur में तुम नॉर्मली अभी जाओ तुम्हें एफ डब्ल्यू तो देंगे, देने की बात ही नहीं करेंगे। अभी आठ लाख रैंक पे तुम्हें इलेक्ट्रॉनिक्स दे दे बड़ी बात है, लेकिन जब तुम काउंसलिंग से आओगे ना तो आराम से एडमिशन देंगे। देखो जैसे इस बच्चे को इन्होंने दिया हुआ था। उसके अलावा तुम चाहे जो भी कॉलेज देख लो, जो, जो भी पीएसआईटी कानपुर की इलेक्ट्रॉनिक्स, ओके। अब और, और थोड़ा एक आध कॉलेजेस तुम्हें दिखाता हूं मैं। यह है राजकीय आरईसी आजमगढ़, आरईसी आजमगढ़ की सिविल की एफडब्ल्यू चार लाख पे मिली थी। ये सरकारी कॉलेज है, उसके बाद भी एफडब्ल्यू चार लाख रैंक पे इसने इजीली दिया हुआ है। आईएमएस गाजियाबाद में इसकी इलेक्ट्रॉनिक्स की एफडब्ल्यू तीन लाख सिक्सटी नाइन थाउजेंड पे मिली हुई थी। और मैं, मैं सिर्फ पहले प्राइवेट का तुम्हें दिखा देता हूँ, प्राइवेट का दिखा देता हूँ, फिर हम गवर्नमेंट का भी देखेंगे।
तो Greater Noida Institute of Technology काफी लो रैंक तक दिया था इन्होंने एडमिशन, है ना, मैं यहाँ पे डाल देता हूँ, ठीक है। ये देखो जेएसएस, जेएसएस तो खैर काफी पहले बंद हो गया था, च-, उनचास हजार के आसपास में ही बंद हो गया था। पर बाकी जो काइट वाइट हैं, अ, बाकी जो कॉलेजेस हैं, ये भी लाख दो लाख रैंक तक, जैसे एनआईटी का एफडब्ल्यू जो है कंप्यूटर साइंस का, वो चौरानवे हज़ार पे जाके बंद हुआ था, और GL Bajaj भी निन्यानवे हज़ार पे जाके बंद हो गया था। मतलब अगर तुम्हारी लाख रैंक से प्लस भी है ना, तो भी ये लोग आराम से एफडब्ल्यू सीट देने के लिए रेडी हैं। और अगर तुम थोड़ा सा लो कॉलेज में जाओगे, थोड़ा सा लो कॉलेज में जाओगे तो सात आठ लाख रैंक, पाँच पाँच लाख रैंक, छः छः लाख रैंक पे कंप्यूटर साइंस, ए आई I am T वाले चार चार पाँच पाँच लाख रैंक तक कंप्यूटर साइंस का एफडब्ल्यू दे रहे हैं। मतलब जिसकी पाँच लाख रैंक है, सोचो कैसा रैंक है, लेकिन उसके बाद भी ये लोग उसके, उसको एफडब्ल्यू सीट दे रहे हैं। तुम नॉर्मल अगर तुम अभी कॉलेज में जाओ एडमिशन के लिए तो एफडब्ल्यू तो छोड़ो, तुम्हें सीएससी पांच लाख रैंक पे देने के लिए अभी तैयार नहीं होंगे। बात फैक्ट है, तुम पांच लाख रैंक लेके किसी भी नोएडा गाजियाबाद के कॉलेजों में जाओ जो थोड़ा ठीक ठीक ठाक कॉलेजेस हैं, एफडब्ल्यू की तो बात छोड़ो, ये लोग तुम्हें नॉर्मल सीएससी भी नहीं देंगे, ठीक है। लेकिन जब तुम काउंसलिंग में आते हो तो असलियत पता चलती है कि अरे यार यहाँ तो आराम से चार चार पांच पांच लाख रैंक तक एफडब्ल्यू दे रहे हैं कंप्यूटर साइंस में। तो I think तुम समझदार हो, बातें समझ रहे होगे, काउंसलिंग में जरूर बैठना, बाकी जो लोग डायरेक्ट जा रहे हैं जा सकते हैं, कोई मसला नहीं है। तो ये कुछ बातें थी जो मैं तुमसे करना चाहता था, जो बड़ा इंपॉर्टेंट है, और जिनको मुझसे काउंसलिंग करानी है भैया हमारे काउंसलिंग प्रोग्राम को ज्वाइन कर लेना, लगातार सीटें भर, भर रही हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा एंड जय हिंद।